SST-CJL exam में अभी-भी ये question आया है और ऐसे question के लिए मैंने एक ही बात बोली है कि सबसे पहले आप total letters count कर लो तो letters हैं 20 तो उनको क्या करोगे पाँच-पाँच के group में divide कर लोगे फिर उसके बाद क्या करेंगे यहाँ पर पहली position पर है C फिर C फिर C और यहाँ भी C दूसरी position पर यहाँ L तो यहाँ भी क्या होगा L यहाँ भी L है तो यहाँ भी क्या होगा L होगा तीसरी position पर हमें नहीं पता नहीं पता पर यहाँ तो क्या है O है तो यानि यहाँ भी O होगा और यहाँ भी क्या होगा O होगा अब चोथी place पर यहाँ V है, V के बाद क्या आता है W, तो W के बाद क्या आएगा X, और X के बाद क्या आएगा Y, concept थोड़ा अलग है पर वही चीज है, last में तो सभी में क्या है E ही है, तो question का answer बना O, L, O, X, E, L, Y, जो हमें किस option में दिया गया है, D option में दिया गया है, यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, तो वीडियो को like भी करें, comment भी करें, और जितना ज़्यादा उसके share भी करें